यह particleaccelerator, इस मशीन में धातु यानी मेटल के कण लगभग तीन हज़ार किलोमीटर प्रति सेकंड की स्पीड से घूमते हैं। ये स्पीड एक बंदूक की गोली से सौ गुना ज्यादा होती है। लेकिन नाइनटीन सेवेंटी एट में एक रशियन वैज्ञानिक ने इस चालू मशीन के बीच गलती से अपना सर डाल दिया था और फिर जो हुआ आप जानकर हैरान हो जाएंगे। दरअसल तेरह जुलाई नाइनटीन सेवेंटी एट के दिन रशियन वैज्ञानिक anatolibugorski particleaccelerator नामक मशीन को ठीक करने आए थे। वो मशीन में घुसे और अचानक एक बेहद चमकीली रोशनी दिखी। ये रोशनी सूरज के चमक से हजार गुना ज्यादा चमकीली थी, जिसकी वजह से वो मशीन के बाहर निकल गए। लेकिन इसी दौरान उनका सिर गलती से चालू particleaccelerator के बीच आ गया था। धातु के कण उनके सर के आर पार निकल चुके थे। शुरुआत में उन्हें एहसास नहीं हुआ, लेकिन कुछ देर बाद उन्हें तुरंत हॉस्पिटल ले जाया गया। वहां डॉक्टर्स ने बताया कि मशीन ने इनके सिर के अंदर दिमाग को चीरते हुए छेद कर दिया है और उनके शरीर में बहुत भारी मात्रा में रेडिएशन घुस चुका था। उनका आधा शरीर पैरालाइज्ड हो चुका था। उनका बचना नामुमकिन था। ब्यूरोस्की की परिस्थिति को देखकर उन्हें तुरंत रशिया के सबसे एडवांस्ड और सीक्रेट हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया। कुछ सालों बाद ब्यूरोस्की ठीक हो गए और वो आज भी अपनी जिंदगी जी रहे हैं। उस सीक्रेट रशियन हॉस्पिटल ने उन्हें कैसे ठीक किया, ये बहुत बड़ा रहस्य बन चुका है।